Korean company Samsung budget category के smartphone के बारिश कर रहा है specially M-series के अंदर ये M-series के जरिये Samsung mobile market में पकर मजबूत किया है इस साल की फेबुरारी में Samsung M31 launch किया था 15,999 रुपीज में इसका ही एक भाई M31S, Geekbench and TUV Rhineland certification पे spotted हो गया है आज इस phone का full specification, Indian launch date and price के बारे में चर्चा करेंगे हेलो दोस्त, मैं हूँ पीना की विश्वास टेखिनपू चैनल में आपका स्वागा थे तो चलिए, शुरू कर थे आजगा वीडियो Samsung की M31S की जो model number निकल का आया है इसका model number है SM3178 इस phone में आपको जो display होने बाला है 6.47 इंच Full HD Plus Super AMOLED Infinity O panel और इसका जो dimension मिलेगा आपको 159 x 75 x 8.9 mm इसका weight होगा 199 gram इस phone में आपको front में glass design देखने को मिलेगा जो gorilla glass 5G position मिल साकता है जैसे M31 में आपको मिला था gorilla glass 3 की position लेकिन इस बार जो leak आ रहा है M31S में gorilla glass 5G position मिल साकता है और back में आपको polycarbonate T body देखने को मिलेगा और M31S में जो PPI होने वाला है या 403 PPI मतलब जो display होने वाला है बहुती कमाल की display होने वाला है AMOLED panel वी तेहा पर आपको जो PPI उभी बहुत अच gorilla glass 5G position बहुती बड़ी आ डिस्पे देखने को मिल साकता है चलिए आप बत कर लेते हैं इसका performance के बारे में Samsung M31S में आपको M31 जैसा ही Exynos की 96001 प्रोजेसर मिलेगा जो 10 नैनो मीटर टेक्मिलोजी के उपर बनाया है और ये प्रोजेसर 1.8 GHz cross speed बेर चलेगा mid-range category के अंदर Exynos 96001 प्रोजेसर बहुती बड़ी आ है लेकिन Samsung अगर Exynos के जगा Snapdragon 6 या 7 सीरीस की कोई प्रोजेसर दे देता तो बहुती अच्छा होता जो भी है यहापर आपको OctaCore CPU के साथ Mali G72 MP3 GPU यहापर आपको देखने को मिलेगा और RAM दो भास्टन में आएगा 6 GB और 8 GB Flastroze की भास्टन होने बाला है यहापर आपको 2.1 जो 64 GB और 128 GB में मिलेगा लेकिन यह Realme and MI जो EFS 3.1 या 3.0 दे रहा है यहापर आपको 2.1 Samsung दे रहा है Samsung को इसके बारे में सोचना चाहिए क्योंकि Flastroze की भास्टन के उपर जो फोन का स्पीड वो डिपेंड करता है इस फोन में भी आपको dedicate SD card slot मतलब 2 SIM card plus 1 SD card slot यहापर आपको देखने को मिलेगा जहापर आप 512 GB तक expandable कर सकते हो अब बतकले camera के बारे में यहापर आपको बहुती बढ़िया camera देखने को मिलेगा बैक में 4 camera देखने को मिलेगा 64 Mbps main sensor 1.8 aperture के सब ultra wide sensor 8 Mbps की 5 Mbps की macro lens and 5 Mbps की depth lens यहापर आपको देखने को मिल सकता है और back camera के जरी यहाप 4K video 30 FBS तक record कर सकते हो और यहापर आपको EIS की support भी देखने को मिलेगा front में भी आप 32 Mbps selfie shooter देखने को मिलेगा जहापर आप 4K की video 30 FBS में shoot कर सकते हो यहापर जो camera specification निकल के आया है 31S की यहापर 31 जैसे ही इसका camera specs है battery Samsung M series की जो mole highlight feature वह है battery यहापर आपको battery मिलेगा 6000 mAh की big battery जहापर आपको 22.5 watt की fast charging की technology support करेगी मतलब battery बहुत ही बढ़िया होने बाला है इसके इलाबा इस phone में आपको USB Type-C, Bluetooth version 5 NFC, 3.5 एमें headphone jack यह phone इंडिया में कब तक launch होने वाला है जैसे news आ रहा है July के end में यह phone इंडिया में launch होगा और जो news आ रहा है इसका price होने वाला है जो base variant इसका price होगा 15 to 7000 की अंदर ऐसे और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास्टने नोटिफिकेशन बेल भी दबाए अगर आपको वीडियो के बारे में आपको यह सुजाओ हो तो ज़रूर कमेंट में बदाना तो दोस्त आज के लिए भीडियो यही खातम करते फिर मिलते आगले भीडियो में तब देख के लिए बाच्चे रहे है खुश रहे है शत्तो में बोजायते